Hi guys and welcome back to my channel. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ दिस अमेजिंग makeup लुक। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप सर्दियों में अगर शादी में जा रहे हैं, किसी पार्टी में जा रहे हैं, तो आप किस तरीके से makeup karein जो कि आप बहुत देर तक स्टे करेगा आपकी स्किन पे और आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाएगा। तो अक्सर हम ठंडियों में जब makeup करते हैं तो हमारा स्किन का makeup बहुत केकी लगता है, हमारा फाउंडेशन फटने लगता है। इट्स बिकॉज ऑफ ड्राइनेस। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि ठीक तरीके से kaise makeup karein, बट उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा, सबके शेयर करिएगा। तो हम जल्दी से बिना कोई टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना है अपने बालों को टाई। तो अच्छे से आपको बालों को पीछे से अच्छे से टाई कर लेना है ताकि आप जब भी makeup karein तो आपके बाल आपको डिस्टर्ब बिल्कुल भी ना करें। और उसके बाद मैं यूज़ करूँगी मॉइस्चराइज़र। आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र हो, जो भी आपको सूट करता हो, आप उसको लगा लीजिए। तो मॉइस्चराइज़र बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके makeup को बहुत ज़्यादा स्मूथ दिखाने ke lie, या आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर देता है, हाइड्रेट कर देता है, जिससे आपका makeup बहुत ज़्यादा ग्लोइंग लगता है और बहुत लॉन्ग स्टे करता है। नेक्स्ट हम यूज़ करेंगे सनस्क्रीन। तो मैं ये Mamaearth की सनस्क्रीन ले रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी है और एस पी एफ फिफ्टी प्लस है, तो ये मेरी स्किन ke lie बहुत ज़्यादा सेफ़ है। तो आपका डे फंक्शन हो, नाइट फंक्शन हो, you have to use sunscreen, it is very important. Ultraviolet rays तो लाइट्स में भी होती हैं, चाहे आपकी डे लाइट हो या फिर नाइट लाइट हो, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको सनस्क्रीन लगाना है। उसके बाद इसको अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि आपकी स्किन में डीपली अब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी प्राइमर। तो प्राइमर हमारी स्किन में makeup जाने से रोकता है। प्राइमर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको हमेशा makeup लगाने से पहले प्राइमर लगाना है। तो मैंने लैक्मे का यूज़ किया है, बहुत अच्छा प्राइमर है। आप चाहें तो किसी और ब्रांड का भी प्राइमर लगा सकते हैं। और अच्छे से इसको ब्लेंड करना है। उसके बाद बारी है हमारे बेस की। तो बेस ke lie मैं फाउंडेशन लूँगी। मैं बस थोड़ा सा फाउंडेशन लेके अपनी पूरी स्किन में लगाऊंगी। आपको एक्स्ट्रा फाउंडेशन लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी अच्छे से makeup ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से अपने makeup को ब्लेंड कर लीजिए और पूरे फेस पे आप इस तरीके से अच्छे से फाउंडेशन लगा लीजिए। नेक एरिया में और, और अपने ईयर्स में लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और अपने फोरहेड पे जितना कम हो सके उतना आपको फाउंडेशन कम लगाना है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी concealer. तो मेरी स्किन में ज़्यादा कोई मार्क नहीं है, बट स्टिल मैं थोड़ा सा हाइलाइटर के तौर पे इस concealer को यूज़ करूँगी। मेरा लॉरियल का concealer है जो कि बहुत अच्छा लगता है मुझे और बहुत सारे मैंने वीडियोस में इसको मेंशन भी किया है, तो चाहें तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं।
उसके बाद इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। तो मुझे स्पॉट्स नहीं है, मैंने हाइलाइटर के तौर पे अपने concealer को यूज़ किया है। ये थोड़ा सा हाईलाइट कर देता है मेरे अंडर आइज़ को और मेरे चिन को। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी लूज़ पाउडर। तो लूज़ पाउडर हमारे makeup को अच्छे से सेट करने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपकी स्किन को बहुत स्मूथ फिनिश देता है, बहुत अच्छा दिखाता है। तो आपको इस तरीके से अपने फेस पर लूज़ पाउडर लगाना है। फेस पाउडर मैं अवॉइड करती हूँ, जब भी मैं हैवी makeup करती हूँ तो मैं लूज़ पाउडर लगाना पसंद करती हूँ। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी आई शेडो पैलेट। तो ये मैंने नया परचेज़ किया है Faces Canada का, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा अमेजिंग पैलेट है। तो मैं थोड़ा सा थोड़ा सा ऑरेंज कलर अपने अपने क्रीज़ पर, क्रीज़ एरिया में लगाऊंगी, इसे अच्छे से ब्लेंड करूंगी और ये बहुत अच्छा लुक देता है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर है इसका। तो मैं इसका रिव्यूज़ अपने चैनल पे बहुत ही जल्दी शेयर करूंगी। उसके बाद हल्का सा डार्क पीच कलर मैं अपने पूरे आइज़ पे लगाऊंगी। अच्छे से इसको खूब अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि बहुत ही अच्छा सा सॉफ्ट कलर हमें दे। उसके बाद मैं ये थोड़ा सा शिमरी पीच कलर है, ये आपको लाइट्स में पता नहीं लग रहा है बट ये इट्स अ पीच कलर। तो मेरा सूट का कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा है, तो मैं इसको अपने लिड्स पे लगाऊंगी, थोड़ा सा हाईलाइट करेगा और बहुत अच्छा दिखाएगा। तो आपको इस तरीके से आई शेडो पैलेट यूज़ करना है। उसके बाद मैं करूँगी अपनी चीक्स को कॉन्टोर। तो कॉन्टोर के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था, अगर आपको नहीं पता है कि kaise कॉन्टोर करते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, मैं उसको आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। और इस तरीके से कॉन्टूरिंग करना है। कॉन्टूरिंग हमारे फेस को थोड़ा सा स्लिम दिखाता है और बहुत अच्छा सा एक डेफ डिफाइन करता है हमारे चेहरे को। तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपको कॉन्टूरिंग आनी चाहिए और, और बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ब्लश। तो जितने भी बहुत ज़्यादा फेयर लड़कियां हैं या medium to fair skin tone है तो आपको पीच कलर का ब्लश यूज़ करना और एक्स्ट्रा प्रोडक्ट उसका निकाल देना है। पिंक मैं अवॉइड करती हूँ क्योंकि पीच कलर थोड़ा सा एनहांस करता है और बिल्कुल नेचुरल टोन देता है, और पिंक कलर बहुत ज़्यादा ही हमारे बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर देता है चीक्स को। तो peach colour always go for peach colour blush. उसके बाद मैं लगाऊंगी आईलाइनर। तो आईलाइनर मैं ज़्यादा विंक नहीं दूंगी, बस थोड़ा सा ही, क्योंकि मैंने थोड़ा सा हैवी आई eye makeup किया है तो मैं ज़्यादा विंक नहीं दूंगी, थोड़ा सा simple ही रखूँगी। तो अभी मेरा आईलाइनर कम्प्लीटली लग चुका है। उसके बाद मैं kajal यूज़ करूँगी। तो kajal मेरा ये West studio का है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो मैंने इसको वेस्ट साइड से बाई किया था। ये kajal only rupees for one seventy five, but ये बहुत अच्छा kajal है और बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, स्मच फ्री है, बहुत ज़्यादा अच्छा है।
उसके बाद माय फेवरेट मस्कारा, तो ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम देने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छे से डिफ़ाइन करता है मेरे लैशेस को। मुझे एक्स्ट्रा लैशेस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। It is from Maybelline. उसके बाद बारी है हाइलाइटर की। तो हाइलाइटर मैं स्टिक हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा है ये। और इसके लिए भी मैंने आपको पहले वीडियो में इस हाइलाइटर के बारे में बताया। ये हाइलाइटर बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही अच्छे से, बहुत अच्छे से फिनिश देता है, बहुत स्मूथ टेक्सचर है, बिल्कुल भी हैवी और केकी लुक नहीं देता है। तो इस तरीके से आपको अच्छे से अपने makeup को और अपने चीक्स एरिया को अच्छे से आपको हाईलाइट करना है, जिससे आपका makeup बहुत ज़्यादा ग्लोइंग दिखे, बहुत ज़्यादा अच्छा लगे।
Now it's time to shape my brows. तो ब्राउज़ को फिल करने के लिए मैं कलर बार की आईब्रो पेंसिल ले रही हूँ। मेरा शेड है डीप ब्राउन और ये बहुत ही अच्छे से डिफाइन करता है। इसमें माइक्रो फाइबर भी हैं जो मेरे ब्राउज़ को अच्छे से फिल करते हैं और थोड़ा सा थिक भी दिखाते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी पेंसिल है ये और बहुत अच्छे से डिफाइन करता है, मेरे स्किन टोन पे बहुत अच्छे से जाता है। उसके बाद मैं एक ब्रश से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि बिल्कुल शार्प लुक आ जाए और बहुत ज़्यादा अच्छा लगे। उसके बाद मैं ये मेरी फेवरेट Faces Canada की lipstick लगाऊंगी, जो शेड नंबर है Peach me. ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो पार्टीज़ के लिए या फिर डेली वेयर के लिए भी ये बहुत अच्छी lipstick है। उसके बाद मैं अपने बालों को डिटैंगल कर लूँगी। तो मैं कुछ हेयर स्टाइल बनाने के लिए मैं इन छोटे छोटे क्लच का यूज़ करूँगी। कुछ इस तरीके से बहुत अच्छा लगता है पार्टीज़ में और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक देता है। तो इस तरीके से मैं कुछ हेयर स्टाइल अपनी बना लूँगी। तो अभी ये हेयर स्टाइल कंप्लीट हो चुकी है और बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैं एक साइड छोटे छोटे बाल भी निकालूंगी, उसके बाद एक साइड भी ये क्लच लगाऊंगी ताकि बिल्कुल अच्छा सा इन्हांस हो जाए मेरा लुक और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं कि अभी मैं कम्प्लीटली रेडी हो चुकी हूँ। उसके बाद मैं पहनूंगी इयररिंग्स। तो कुछ इयररिंग्स मल्टी कलर्स हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं ये। थोड़ा सा इयररिंग्स मैंने लॉन्ग रखे हैं क्योंकि मैं कोई भी नेकलेस वगैरह नहीं पहन रही हूँ, तो simple सी ये इयररिंग्स अच्छे लगेंगे और बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं ये इयररिंग्स मल्टी कलर्स पे। तो मल्टी कलर्स इयररिंग्स का ये फ़ायदा होता है ना कि आप सारी ड्रेसेस पे उसको पहन सकते हैं। उसके बाद ये मेरी फेवरेट रिंग बहुत अच्छी लग रही है, आप देख सकते हैं। उसके बाद वॉच एज़ यूजुअल, तो वॉच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये है मेरा कंप्लीट लुक। I hope आप सबको ये लुक पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए।
और सबके साथ
तो मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then bye bye, take care और ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए।